अंधविश्वास छोड़िए, अंगदान से नाता जोड़िए। अंगदान जरूरतमंद के लिए है वरदान।
भारतीय समाज में जीवन के विभिन्न पहलुओं पर ध्यान देने की आवश्यकता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा अंगदान और रक्तदान जैसे महादान कहे जाने वाले सामाजिक कार्यों में समर्पण है। इसी कड़ी में आज मिट्टी का शरीर है, मिट्टी में मिल जाना है, जीते जी ना सही मरते हुए ही कुछ कर जाना है। कुछ इसी सोच और संकल्प के साथ भारतीय जैन संगठना के प्रकल्प मोक्षपथ के तत्वाधान में 24वें इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे को सेलिब्रेट करते हुए अंगदान जन जागरण यात्रा का आयोजन किया गया।
मैं नरेंद्र जैन पश्चिम विहार, अध्यक्ष मैट्रिमोनियल विंग BJS Delhi प्रांत की ओर से आज जो एक कार्यक्रम अंगदान महादान के ऊपर एक जन जागरण रैली की गई है, इसके लिए सभी को बधाई देता हूँ। कुछ काम ऐसे हैं जो आदमी जीते जी करता है और मात्र एक ही काम ऐसा है जो मरणोपरांत कर सकता है, जो उसकी इच्छा से होता है, वही काम आज करने का प्रयास किया गया है। पूरी भारतीय जैन संगठन दिल्ली प्रदेश के सभी कार्यकर्ताओं को, सभी सहभागियों को, सभी मीडिया को और विशेष रूप से मैं न्यूज़ दिल्ली वन को भी ये बधाई देता हूँ कि आपने आकर के इस कार्यक्रम को सुचारू रूप से कवर करने का प्रयास किया। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
अंगदान का ये अनूठा उपक्रम जो बीजेएस जो है निरंतर BJS Delhi जो है निरंतर चलाती आ रही है और लोगों के बीच में जन जागृति पैदा करना, क्योंकि अंगों की कोई फैक्ट्री नहीं है, अंग कोई फैक्ट्री में निर्माण नहीं होते हैं और अंग कहाँ से आ सकते हैं? अंग हमारे से ही आ सकते हैं। जीते जी हम रक्तदान करें और जाने के बाद में हम अंगदान करें और अंगों की वजह से हम हमारे हम we are all are temporary, हम सब टेम्परेरी है इस दुनिया में। अगर कोई परमानेंट अपने आप को मानता है तो हम बहुत बड़ी गलती है। हम सब यहाँ पे टेम्परेरी है, बट हमने अपने जो आयु को और अगर आगे बढ़ाना है, मरण उपरांत भी हमारे अंग जो है दूसरों को सहयोग करे, उनको जीवन दान दे, उसके माध्यम से भी हम जी सकते हैं और बहुत बड़ा पुण्य का ये उपक्रम है और ये मोक्ष मार्ग का एक अनूठा उपक्रम बन सकता है। और इसलिए इस प्रोजेक्ट का नाम भी मोक्ष पथ है कि इस पथ के द्वारा हम अपने आप का कल्याण करें, औरों का भी कल्याण करें और कल्याण मित्र के साथ मिलकर हम मोक्ष की ओर जाए और लोगों को शांति दे। क्योंकि फिर से मैं कहूँगा, अंग किसी फैक्ट्री में निर्माण नहीं होते हैं, ये अंग तो भगवान ने ही हमें दिया और हमारा ये दायित्व है कि हम अंग आगे ट्रांसफर करें और लोगों को जिसकी बहुत ज्यादा जरूरत है।
मेरा नाम प्रियांशी जैन है और हम शारदाधाम इंस्टीट्यूट से त्रिनगर में हमारा इंस्टीट्यूट। हम के आज तक यहाँ पे जैसे मोक्ष पथ ने यहाँ पे ऑर्गेनाइज करी थी, एक रैली ऑर्गेनाइज करी थी ऑर्गन डोनेशन से रिलेटेड। इसका मेन मोटिव क्या था कि हम जो जितने भी लोग हैं, जैसे कि हम जानते हैं कि आज हमारा नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे है, तो उसके उसके बिहाफ पे हम लोगों में अवेयरनेस फैलाएँ कि हाँ, कि हम मरते हम जीते जी तो अपना लाइक हम ब्लड डोनेट कर सकते हैं, लेकिन हमें मरने के बाद हम अपनी आँखें डोनेट कर सकते हैं, हम अपने और बॉडी हम बॉडी के और भी अपने ऑर्गन से पार्ट्स डोनेट कर सकते हैं, जिससे हम आगे लाइक हम जीते जी तो हम कर ही रहे हैं डोनेट, लेकिन मरने के बाद हम जैसे और लोग हैं जिनके पास आँखें नहीं है कि वो देख नहीं सकते, तो हम अपनी आँखें डोनेट करके वो हमारी आँखों से वो दुनिया देख सकते हैं, जिससे कहीं ना कहीं हमें भी पुण्य मिलता है।
इस यात्रा की शुरुआत पूज्य गुरुदेव तपस्वी राज गणाधीश श्री प्रकाश चंद जी महाराज साहब से आशीर्वाद प्राप्त करने के बाद पूर्वी जैन स्थानक प्रीतमपुरा से की गई। यात्रा का मार्ग विभिन्न महत्वपूर्ण स्थलों से होकर गुजरा, जिसमें गोपाल मंदिर, पुलिस स्टेशन, रथवाला मंदिर, पेट्रोल पंप, शिव मंदिर, डिस्ट्रिक्ट पार्क, गोल चक्कर, डीयू ब्लॉक, जैन मंदिर और रामलीला ग्राउंड शामिल थे। यात्रा के समापन स्थल के रूप में उत्तरी जैन स्थानक भवन प्रीतमपुरा को चुना गया। इस जन जागरण यात्रा का उद्देश्य समाज में जीते जी रक्तदान और मरणोपरांत नेत्रदान, अंगदान एवं देहदान के प्रति जागरूकता फैलाना था, ताकि लोग इसके महत्व को समझ सकें और जीवनदायिनी अंगों को दान करने के लिए प्रेरित हो सकें।
सभी को सादर जय जिनेन्द्र प्रणाम। मैं दिनेश छाजेड़, अजय जैन, यशस्वी जैन बीजेएस के द्वारा आप सबको ये संदेश देना चाहते हैं कि आज जो परिस्थिति है, जो कुछ समय पहले नहीं थी, अंगदान से आप किसी को नया जीवन दे सकते हो, चाहे वो हार्ट के द्वारा हो, चाहे किडनी हो, चाहे लीवर हो या चाहे बॉडी। आपको ये देह दान देकर आपको किसी की जिंदगी बचानी चाहिए। वो आप आँखें डोनेट करोगे तो वो आँखों से, आपकी नजरों से वो दुनिया देख सकेगा। मेरा आपसे सभी से निवेदन है कि जीते जी अगर न हो सके तो कोई बात नहीं, क्योंकि हम जब आपसी रिश्तों में आते हैं तो किसी न किसी को, हम भाई को, चाचा को, मामा को ये अपनी किडनियां, लीवर कुछ भी डोनेट करते हैं, लेकिन मरणोपरांत ये काम हो जाए तो इससे बढ़िया आज की तारीख में पुण्य का कोई काम नहीं है।
यात्रा में हर आयु वर्ग के लोगों जैसी महिलाएँ, पुरुष, बुजुर्ग, बच्चे एवं युवा सभी ने उत्साहपूर्वक भाग लिया और अंगदान की इस महत्वपूर्ण मुहिम को समर्थन दिया।
नमस्कार, मैं दीपा जैन बीजेएस मोक्षपथ से और मैं बीजेएस में स्मार्ट गर्ल हेड हूँ। स्मार्ट गर्ल्स को भी रिप्रेजेंट करती हूँ, पर आज हमारी देहदान से रिलेटेड यात्रा थी जो कि आज बहुत हमारी सक्सेसफुल रही। इसमें 500 लोगों ने 500 लोगों ने इसमें पार्ट लिया है और बहुत अच्छी रही यात्रा हमारी आज। और चार किलोमीटर की यात्रा थी जिसमें कि बहुत ज़्यादा जोश शोर से लोगों ने भाग लिया है।
मरने के बाद हमारे शरीर बहुत से लोगों को जीवन दे जाता है, उनकी ज़िंदगी स्वर्ग बन जाती है। वो आपको बहुत दुआएँ देते हैं, जिसका अंग उसको लगता है। एक आदमी की दो आँखों से आठ आदमियों को रोशनी मिल सकती है। ऐसी अंग भी बहुत काम आते हैं, हाथ लगते हैं, बॉडी के अंग, इंटरनल अंग, हार्ट, लंग्स, स्किन सब काम आने वाली होती है। हम दान देते हैं तो मेडिकल में उसकी स्टडी के लिए भी काम आता है, जो आगे टेक्नोलॉजी को और आगे नई व्यवस्था तैयार करता है।
जीते जी रक्तदान, मरणोपरांत अंगदान। और हमें अपने मन से भय दूर करना होगा कि हम अगर मरणोपरांत अंगदान करते हैं तो उससे हमें कुछ हानि होगी, और हम अगर देहदान करते हैं तो मेडिकल के बच्चों के बहुत काम आती है। मेडिकल के हॉस्पिटल्स में आजकल देहदान की बहुत आवश्यकता है। मेडिकल स्टूडेंट्स को देह नहीं मिल रहे हैं। धन्यवाद। जय जिनेन्द्र।
यात्रा के दौरान विभिन्न धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक संस्थाओं ने भी अपना समर्थन प्रकट किया। इन संस्थाओं और दलों ने यात्रा के दौरान जन जागरण का कार्य किया और लोगों को अंगदान के लाभ और उससे समाज पर पड़ने वाले प्रभाव के बारे में जानकारी दी, जिससे यात्रा की प्रभावशीलता और सफलता में वृद्धि हुई।
मानवता की सेवा करने का मौका किसी विशेष को मिलता है। आओ इस मौके को ना गवाएँ और इस नेक कार्य से जुड़ें, औरों को भी जोड़ें।
बीजेएस की जन जागरण यात्रा, बीजेएस मोक्ष पथ, मृत्यु उपरांत अंगदान, देहदान, नेत्रदान की प्रेरणा के लिए, क्योंकि ये मिट्टी का शरीर मिट्टी में मिल जाना है, जलने के बाद इसने सिर्फ राख हो जाना है, पर हम अगर हमारे शरीर मृत्यु के बाद अगर हमारे अंग किसी के काम आ सकें, इसकी प्रेरणा देने के लिए कि मरने के बाद हमारे शरीर को जलाया या दफनाया ना जाए, ये लोगों के काम आ सके, इसको दान करना चाहिए, इसके अंग दान करने चाहिए। नेत्र दान तो अवश्यम भावी हर एक हर एक घर में हर एक मृत्यु के उपरांत जरूर होना चाहिए, ये लक्ष्य हमारा होना चाहिए। इसी के अवेयरनेस के लिए पीतमपुरा में तकरीबन दो ढाई किलोमीटर लंबी ये जन जागरण यात्रा निकाली गई, जिसमें बहुत सारी समाज सेवी और धार्मिक संस्थाओं का सहयोग मिला, कुछ राजनीतिक दल भी हमारे साथ जुड़े और इसके अंदर बीजेएस का राष्ट्रीय नेतृत्व से हमारे राष्ट्रीय मंत्री श्री राजेश जी खींवसरा वो पधारे, उन और हमारे होने वाले अध्यक्ष कमल सेठिया जी हमारे साथ रहे। इसी प्रकार से बहुत सारी संस्थाओं ने सहयोग दिया। कुछ स्कूल के बच्चे भी हमारे साथ आए जिन्होंने की यात्रा में पूरे जोश से बढ़ चढ़कर साथ लिया। मैं अपना एक संदेश यही देना चाहूँगा कि यह जन जागरण यात्रा सिर्फ एक शुरुआत है। इस जन जागरण यात्रा के माध्यम से, इस संदेश के माध्यम से पूरे भारत में एक संदेश जाना चाहिए कि मैंने तो मृत्यु, अपनी मृत्यु के बाद अंगदान का, देहदान का संकल्प लिया है, क्या आप सबने लिया? और यह संकल्प हर व्यक्ति ने लेना चाहिए। ये मेरा सबसे पूरे राष्ट्र से निवेदन है।
तीन अगस्त ऑर्गन डोनेशन डे होता है, उसी के उपलक्ष्य में हमने भारत सरकार का निर्देश था, वो उस निर्देश का पालन करते हुए हमने आज अंगदान जन जागरण यात्रा का पूरे पीतमपुरा में, पूरे आरडब्ल्यूए से, पूरे जैन समाज, पूरा दधीची देहदान समिति, पूरा लायंस क्लब, सबको जोड़ के एक अंगदान जन जागरण यात्रा का प्रचार किया, जिसमें सभी ने हमें दिल से सहयोग दिया। पूरी संख्या में सब आए, दीदी दे देने वाले भी आए, लायंस क्लब भी आए, आर डब्ल्यू एस भी आए, और हम इन सब का दिल से हार्दिक स्वागत करते हैं जिन्होंने इसमें भाग लिया। और पूरी प्रीतमपुरा समाज, प्रीतमपुरा की आम जन जन तक इस अंगदान यात्रा को सब पहुंचाया। हम इसलिए सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं, धन्यवाद करते हैं।
बहुत ही सुंदर आज का ये आयोजन, बहुत सुंदर यात्रा निकली और मैं ये समझती हूँ अंग दान, देह दान, नेत्र दान, इससे बड़ा कोई दान नहीं है। आज पूरे विश्व में, पूरे देश में सबसे ज़्यादा इसी की ज़रूरत है और जब समाज जागरूक होके खड़ा हो जाता है और जन जागरण अभियान में लग जाता है तो किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी, कोई नेत्रविहीन नहीं रहेगा, कोई अंगविहीन नहीं रहेगा, लाखों लोगों का जीवन बच पाएगा। मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई बीजेएस को और सभी संगठनों को जिन्होंने आज के इस कार्यक्रम में अपनी सहभागिता की। आप सबको बहुत साधुवाद। जय हिंद, जय भारत।
सबसे पुण्य का और नेक कार्य है समाज के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे देश में बिना अंगों के, बिना किसी भी चीज़ के, जो जैसे हम, हम रक्तदान करते हैं। रक्तदान के बारे में तो सबको मालूम है और बहुत सारी संस्थाएँ समाज के साथ जुड़ी हुई हैं और हेल्थ में भी और सब दा, दान करते हैं जगह जगह कैंप लगाकर। ऐसे ही आज जैन समाज ने बीजेएस के द्वारा, मोक्ष पंथ के द्वारा ये जन जागरण यात्रा निकाली है, जिसमें जीते जी तो हम अपना ब्लड को दान करते ही हैं और मरने के बाद, मृत्यु के बाद जो कि हमारी ये देह है, अगर इसका अंगों का दान करें और देह का दान करें तो ये एक पुण्य काम है जो कि हमें भगवान की तरफ लेके जाता है। यही हम यही यही एक समाज में हम एक मैसेज दे रहे हैं सबके द्वारा कि हमारे साथ बहुत सारी संस्थाएँ समाज की, धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक सभी मंच हमारे साथ हैं और जैन समाज के सभी वर्ग हमारे साथ हैं। हम सब इकट्ठा होकर जागृत कर रहे हैं समाज में। आज एक प्रेरणा बनकर सबने बहुत अच्छा एक नेक कार्य किया और बहुत अच्छे तरीके से, ढंग से, सुनियोजित तरीके से ये हमारी यात्रा सफल हुई।
इस कार्यक्रम का एक और महत्वपूर्ण पहलू वृक्षारोपण भी रहा, जिसमें सभी ने बच्चों के साथ मिलकर वृक्षारोपण कर पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया। साथ ही कार्यक्रम में कई वरिष्ठ अतिथियों को भी सम्मानित करते हुए उन्हें स्मृति चिन्ह प्रदान कर उनकी योगदान की सराहना भी की गई।
ये जो यात्रा हुई है आज, वो अंगदान के लिए हुई है, क्योंकि हमें लोगों में जागरूकता पैदा करनी है, क्योंकि हमारा जो अंगदान का जो परसेंटेज है, अगर बाकी देशों से कंपेयर करें तो बहुत कम है। श्रीलंका में हंड्रेड परसेंट है, हमारे यहाँ बहुत कम है, ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। एक आदमी एक अंगदान, अपना पूरा अंगदान करके आठ से दस आदमियों की ज़िंदगी बचा सकता है। वो देहदान अगर करे तो जो भी जितनी आगे रिसर्च होती है वो बंदा तो अमर ही हो जाएगा, क्योंकि देहदान से पूरा रिसर्च चलता है, आगे का नया डेवलप होता है, ये हो रहा है। दूसरा, अंगदान और वृक्षारोपण एक दूसरे की कड़ी है। वृक्षारोपण आज देखिए कि पूरा ग्लोबल वार्मिंग हो रही है,
वृक्ष कटते जा रहे हैं तो बारिशों को, बारिश की कमी हो रही है, अकाल पड़ रहे हैं, तो वृक्षारोपण बहुत ज़रूरी है। हम सबको अंगदान देना चाहिए जिससे जीवन बचे और वृक्ष का रोपण भी करना चाहिए जिससे हमारा जो प्रकृति का संतुलन है वो बना रहे। जैसा कि आप जानते हैं, कल भारतीय जैन संगठन को स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा नोटों के अंतर्गत हमें बीजेएस को, भारतीय जैन संगठन को बेस्ट अवार्ड दिया गया। हमारे एनईसी मेंबर और राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष राजेश जी खींवसरा हमारे साथ है। हमारे जो कर्मठ अध्यक्ष दिल्ली के बीजेएस के भारतीय जैन संगठन के विजय जी जैन और हमारे बहुत ही कर्मठ नरेंद्र जी जैन हमारे साथ में है।
हमारे साथ हमारे आज जन जागरण यात्रा के स्पॉन्सर संदीप जी हैं, ग्रोधन से हैं। मैं निवेदन करूँगा वो अपनी बात रखें।
देखिए ये जो एक कॉज है जिसके साथ हम सब जुड़े हुए हैं, ये एक नेचुरली इसके बारे में जानते ही एक इच्छा हुई कि जुड़ा जाए और जागृति के लिए काम किया जाए और उसी रास्ते पे हम सब लोग साथ चल रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जुड़ने का, साथ देने का आह्वान करते हैं। बस यही मेरी मतलब एक मिशन को शुभकामना है और आप सब लोगों से निवेदन है।
आज हमने पीतमपुरा जैन समाज में मोक्ष पथ की रैली निकाली है, जिसके थ्रू हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि जीते जी हमें रक्त का रक्तदान करना चाहिए और मरने के उपरांत अपना अंगदान करना चाहिए, क्योंकि अंगदान कर कर हम लाखों कितने ही लोगों को अपने अंगों के थ्रू जीवन प्रदान कर सकते हैं। तो ये एक बहुत नेक कार्य है जिसके बारे में हमें खुद तो आगे बढ़ना ही चाहिए और साथ में और लोगों को इसके लिए जागरूक करना चाहिए।
मूवी का नाम है नेत्रांजलि। इस मूवी का मोटिव यही है कि हम जो आइज़ डोनेशन को प्रमोट कर रहे हैं इस मूवी से, कि आजकल जो हो रहा है ये जो हमारी मूवी है सत्य घटनाओं पर आधारित है, कोई काल्पनिक कथा नहीं है। तो इसमें हमने यही दर्शाया है कि कैसे अगर हम अपनी आइज़ को डोनेट कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस है कि आफ्टर डेथ आप अपनी आइज़ को कैसे डोनेट कर सकते हैं। बहुत ही ईजी प्रोसेस है कि एक प्याज की झिल्ली की तरह आप अपनी आँख को दे सकते हैं, क्योंकि लोगों की आजकल बहुत मिथ्या वो है, सोच है कि हमारी पूरी आँख निकाल लेंगे, फेस खराब हो जाएगा। तो उसको हमने बहुत डीपली डिफाइन किया है इस मूवी में।
अंगदान महादान के ऑब्जेक्टिव को लेते हुए ये मूवी हमने बनाई है अवेयरनेस के लिए, और इसको कोई भी प्लेटफार्म यूज़ कर सकता है प्रमोशन के लिए अपने प्लेटफार्म पे, क्योंकि ये एक अवेयरनेस का काम है। और हम चाहते हैं कि ये पूरे भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में लोग इस मूवी को देखें और इससे प्रेरणा लेके अंगदान का प्रतिज्ञा लें।
ऐसे कौन से प्लेटफॉर्म है जिस पे इस मूवी को देखा जा सकता है?
इस पे अभी आप यूट्यूब पे, अभी हमने इनिशियली इसको यूट्यूब पे डाला है, उसके अलावा हम इसको अलग, इसके अलावा इंस्टाग्राम, फेसबुक, इन सभी प्लेटफॉर्म पे हम इस मूवी को डालेंगे और इसको हम अदर संस्थाएँ हैं जो वो हैं वहाँ पर भी हम इसको डाल रहे हैं सो that कि वो लोग भी प्रमोट करें इस मूवी को।
नेत्र का इम्पोर्टेंस नेत्रहीन इंसान बहुत अच्छे से बता सकता है। तो उससे हम सभी को ये समझना चाहिए कि अगर हम जाते-जाते अगर हम अपने नेत्र दान कर दें तो हमारे ही नेत्रों से चार ऐसे लोग जो नहीं देख सकते वो बहुत अच्छे से दुनिया से हमारी ही नज़रों से देख सकते हैं। और जाते-जाते हमारे अंग लोगों को जो एक प्रेरणा दे रहे हैं और आगे जाके वो लोग भी आगे लोगों को प्रेरणा देंगे कि कैसे नेत्र दान करने से उनके जीवन में उजाला आया, तो वो भी आगे जाके और लोगों के जीवन में उजाला करें। तो ये हम सोचते हुए हमने इस मूवी को रिलीज़ किया है और ये मूवी सभी के लिए एक अवेयरनेस का काम कर रही है और लोग बहुत अवेयर हो रहे हैं। तो मेरी सभी से ये रिक्वेस्ट है कि वो सभी लोग ये मूवी ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और लोगों को अवेयर करें कि नेत्रदान एक महादान है और कैसे वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है।
हमारे देश के अंदर क्या है ना, बहुत बड़ा मिथ है। लोग समझते हैं कि अगर हमने यहाँ आँखें दान की, अंग दान किए तो उनको आगे जाके मिलेगा नहीं। ये एक भ्रम है, बहुत पुरानी मिथ है ये। तो हमें आने वाले टाइम में चाहिए कि हमें मान लो क्या है, मरणोपरांत हम दान कर सकते हैं, इससे बड़ा कोई दान नहीं है। नेत्र दान कर सकते हैं। अगर हमारा रोड एक्सीडेंट वगैरह में कोई रोड एक्सीडेंट हो जाता है, उसमें हम अंग दान कर सकते हैं, लीवर दान है, हार्ट है, किडनी है, हम सब कुछ दान कर सकते हैं। और मैं यही कहना चाहूँगा अंत में कि सभी जितने भी कार्यकर्ता यहाँ हैं वो अपना फॉर्म तो भरे ही भरें, और जो हमारे लिंक के अंदर हैं उनसे भी अपना फॉर्म भरवाएँ। और क्या है ना, इसके अंदर एक जागरूकता की कमी है। जो लोग कई दान करना चाहते हैं, मरणोपरांत कोई कोमा में चला गया, वो बॉडी दान करना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास वो सुविधा उपलब्ध नहीं है कि उनको फैसिलिटी मिल सके कि वो एक नंबर ऐसा जारी किया जाए जिसपे कोई भी फ़ोन करके उसको ये फैसिलिटी मिल जाए कि वो वो अपनी बॉडी का दान कर सके, अंग दान करे। क्योंकि मरनों के उपरांत क्योंकि जो परिवार वाले होते हैं वो तो बिजी होते हैं, उसकी मान लो उनका कई कार्यक्रम होते हैं मरने के बाद, लेकिन जो संस्थाएँ होती हैं या हॉस्पिटल है हमारे, मान लो नोटो है, उसको एक नंबर ऐसा जारी करना चाहिए कि उस पर कोई भी फ़ोन करे तो उसको वो उठाया जाए और उसकी जो भी प्रॉब्लम हो उसको सोल्व किया जाए। तो ये मेरी सरकार से भी विनम्र विनती है कि ऐसा कोई नंबर जारी किया जाए जिससे कि किसी को भी अंगदान करने में असुविधा ना हो, ताकि वो आसानी से अंगदान कर सके और हमारे देश के अंदर जो अंगों की कमी है वो पूरी हो सके।